तीन जुलाई को भारत की विभिन्न प्राइवेट telecom कंपनियों ने अपने टैरिफ का दाम जब बढ़ा दिया, तब सोशल मीडिया पर बीएसएनएल को लेकर के कई हैशटैग ट्रेंड करने लगे थे और लोग तेजी से बीएसएनएल की तरफ अपना रुख करने लगे थे। और इस बात को आप ऐसे समझ सकते हैं कि तीन जुलाई के बाद से अब तक लगभग 28 लाख नए ग्राहक जो है बीएसएनएल को अपना चुके हैं। मतलब लगभग हर रोज एक लाख से अधिक ग्राहक बीएसएनएल को अपना रहे हैं। और तब इस बात की चर्चा शुरू हुई कि क्या बीएसएनएल इन प्राइवेट telecom कंपनियों से प्रतिस्पर्धा कर पाएगी, क्या बीएसएनएल का Network और बाकी चीजें अच्छी तरह से काम कर पाएगी कि प्राइवेट telecom कंपनियों को पीछे छोड़ पाए। हम आज इन सब चीजों पर विस्तार से बात करेंगे और बताएँगे कि बीएसएनएल इसके लिए क्या-क्या कर रही है। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है, आप जनता जंक्शन देखना शुरू कर चुके हैं और कैमरे के पीछे हैं विशाल। तीन जुलाई को विभिन्न प्राइवेट telecom कंपनियों ने अपने रिचार्ज प्लान को बढ़ा दिया और रिचार्ज को महँगा कर दिया और बीएसएनएल का रिचार्ज प्लान अभी के समय के विभिन्न telecom कंपनियों से सबसे सस्ता है, जहाँ आपको अन्य telecom कंपनियों में एक साल के रिचार्ज प्लान के लिए छत्तीस सौ रुपए तक खर्च करने पड़ेंगे, तो वहीं बीएसएनएल में आपको मात्र चौबीस सौ तक रुपए में तीन सौ पंचानवे दिन अर्थात लगभग तेरह महीने का रिचार्ज मिल जाता है। अब आप सबसे पहले बीएसएनएल के डाउनफॉल को समझिए। लगभग आज से 20 साल पहले यानी 2004 में telecom सेक्टर में ग्राहकों पर बीएसएनएल की हिस्सेदारी जो है वो 18 फीसदी हुआ करती थी, जो घटते हुए 2024 में ढाई परसेंट से भी कम पर आ गई। इस साल मई में जहाँ बीएसएनएल को 15,000 नए कस्टमर्स मिले, तो जून में अट्ठावन हजार कस्टमर्स घट गए थे और जुलाई के पहले 15 दिन में बीएसएनएल को 15 लाख नए ग्राहक मिले। मतलब टैरिफ प्लान के दामों में बढ़ोतरी के बाद लगभग हर रोज एक लाख से अधिक नए ग्राहकों ने बीएसएनएल को अपने लिए चुन लिया, जिससे एक बड़ी संख्या उन कस्टमर्स की है जो अन्य telecom कंपनियों को छोड़कर आए हैं। लेकिन बीएसएनएल अभी भी बाकी telecom कंपनियों से ग्राहकों के मामले में बहुत पीछे है। बीएसएनएल देश का चौथा सबसे बड़ा telecom कंपनी है। जियो के पास लगभग सैंतालीस दशमलव चार छह करोड़ ग्राहक, तो एयरटेल के पास लगभग सत्ताईस दशमलव जीरो एक करोड़ और वोडा आइडिया के पास लगभग बारह दशमलव सात दो करोड़ ग्राहक है। तो वहीं बीएसएनएल के पास महज दो दशमलव एक छह करोड़ ग्राहक मौजूद हैं। हाल ही के दिनों में उत्तर प्रदेश और चेन्नई, तमिलनाडु जैसे राज्यों में सबसे ज्यादा ग्राहक बीएसएनएल के बढ़े हैं। अब सवाल ये कि क्या बीएसएनएल जियो, एयरटेल और वोडाफोन आइडिया जैसे कंपनियों को टक्कर दे सकती है? तो जवाब ये है कि पिछले कुछ महीनों में बीएसएनएल ने पच्चीस हजार से अधिक टावर को अपग्रेड किया है, तो वहीं बीस हजार से अधिक नए टावर लगाने की तैयारी में है। इस कारण से बीएसएनएल का Network कवरेज बेहतर हुआ है और रिचार्ज के दाम बढ़ने पर नए ग्राहकों की संख्या भी बीएसएनएल में बढ़ रही है। लेकिन अभी भी बाकी के telecom कंपनियों से मुकाबला करने के लिए बीएसएनएल को भी और अपग्रेड करना होगा। लेकिन इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि आज बीएसएनएल जिन कंपनियों से मुकाबला कर रही है उनको बढ़ाने का काम भी बीएसएनएल ने ही किया था।
संसद में पेश एक रिपोर्ट में इस बात का जिक्र किया गया था कि बीएसएनएल ने अपने तेरह हजार इक्यावन टावर को विभिन्न telecom कंपनियों को रेंट पर दिया था। इसमें जियो ने सबसे ज्यादा तिरासी सौ सात टावर को लिया था, तो वहीं एयरटेल ने सत्ताईस सौ इकसठ टावर और वोडा आइडिया ने अठारह सौ तैंतीस टावर को रेंट पर लिया था। और बीएसएनएल ने इसके लिए प्राइवेट कंपनियों से इक्कीस हजार रुपया से लेकर के अड़तीस हजार सात सौ रुपया तक चार्ज कर रही थी। इससे प्राइवेट कंपनियों को यह फायदा था कि बिना टावर लगाए देश के हर कोने में कम खर्च में Network पहुंचाने में मदद मिलती थी, जिससे इन कंपनियों को मोटा मुनाफा हुआ और तगड़ी ग्रोथ भी हुई। और वही बीएसएनएल के खराब Network और एडवांसमेंट में पीछे रहने के कारण इसके ग्राहक लगातार कम होते गए। अब बीएसएनएल इस साल के अंत तक पूरे देश में फोर जी सर्विसेज और 2025 तक फाइव जी सर्विसेज की शुरुआत करने वाली है। बीएसएनएल ने अब तक 12,000 से अधिक नए फोर जी टावर्स लगाए हैं और कई शहरों में इसको चालू भी कर दिया है। इसके अलावा बीएसएनएल की Network और सर्विसेज को बेहतर करने के लिए भारत सरकार ने नए बजट में बिरासी हजार नौ सौ सोलह करोड़ रुपए आवंटित किए हैं और उम्मीद है कि इस बार बीएसएनएल प्राइवेट telecom कंपनियों को कड़ी टक्कर देगी। बाकी आपको ये स्टोरी कैसी लगी और आप बीएसएनएल के बारे में क्या सोचते हैं, अपनी राय कमेंट के माध्यम से हम तक जरूर भेज दीजिएगा और देखते रहिएगा जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।